कश्मीर के डोडा में सुरक्षा बलों ने आतंकियों को घेर लिया है। कास्तीगढ़ जंगल के ऊपरी इलाके में आतंकवादियों और सुरक्षा बलों के बीच दो घंटे तक मुठभेड़ चली है। डोडा के जंगलों में तीन आतंकियों के होने की खबर है। तीनों आतंकी पहाड़ी के टॉप पर पहुंच चुके हैं, जहां पर उन्हें चारों तरफ से घेर लिया गया है। अब आतंकियों के भागने की कोई जगह बाकी नहीं बची है। सुरक्षा बल का घेरा पहाड़ी के टॉप पर बढ़ता जा रहा है। तो देख सकते हैं दो तस्वीरें आप, आतंकियों से जो मुठभेड़ हुई और उसके बाद अब तीन आतंकी अभी भी छिपे हुए बताए जा रहे हैं, लेकिन पूरे तरीके से सुरक्षा बलों ने उन्हें चारों तरफ से घेर लिया है।
News18 की टीम बिल्कुल ग्राउंड जीरो पर है। मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि ये वो स्पॉट है जो जंगल आप देख रहे हैं, इन पेड़ों के बिल्कुल बीच में जब आर्मी यहाँ पर गात बना के बैठी हुई थी और मिलिटेंट की तरफ से उन पर फायर खोले गए हैं और बताया जा रहा है कि इस इनकाउंटर में अभी दो जवान जो है वो जख्मी हुए, जिन्हें हाल ही में अभी कुछ देर पहले यहाँ से शिफ्ट किया गया है हॉस्पिटल के लिए। आप देख सकते हैं कि आर्मी की यहाँ पर गाड़ियां हैं और यहाँ से आगे किसी को भी जाने की इजाज़त नहीं है। ये बिल्कुल ग्राउंड जीरो की विजुअल्स है। बताया जा रहा है कि जो फायरिंग यहाँ पर हुई है तकरीबन दो बजे के करीब रात को फायरिंग हुई है और जो फायरिंग तकरीबन चार बजकर पचास मिनट पर दोनों तरफ से फायरिंग जो है बंद हो गई है और उसके बाद इस पूरे एरिया को कॉर्डन में लिया गया है। हालांकि इस ऑपरेशन को अगर देखिए तो आज चौथा दिन है, लगातार इस इन्हीं जंगलों में मिलिटेंट जो आतंकी छुपे हुए हैं इन्हीं जंगलों में वो छुपे हुए हैं और जो बड़े-बड़े यहाँ पर नेचुरल केव्स हैं उनमें वो छुपकर दिन में रहते हैं और रात के समय जब हमारे सुरक्षा बल इन एरिया में सर्च ऑपरेशन चलाते हैं तो उन पर जो मिलिटेंट की तरफ से एम्बुश लगाया जाता है और उन पर बाद में फायरिंग की जाती है। लेकिन अभी जो अपडेट है वो यही है, बिल्कुल ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट है। कुछ ही मीटर की दूरी पर जो हम आपको बता दें ये बिल्कुल बाटा दश जगह है जो काशीगढ़ का अपर चीज आप देख सकते हैं कि जो सेना के जवान आप देख रहे होंगे कि ये बिल्कुल इस एरिया को कॉर्डन में लिया है ताकि जो आतंकी है वो बच निकलने में कहीं से भी उनका कोई भी रास्ता ना हो और उन्हें जल्द से जल्द ढेर किया जाए। News18 नेटवर्क के लिए ग्राउंड जीरो से काशीगढ़ दच बाटा आतिफ लोन।